तो नवस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल डू और इनिक परासर में जहाँ पर मैं जैविक केती से सम्मंदित वीडियोज डालता रहता हूँ जो आपकी मदद के लिए बहुत ज़्यादा कारगर होती हैं दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फलों के बाग को अच्ची तरह कैसे लगाया जाए जिससे फ्रॉफिट हो दोस्तों इस वीडियो को सुरू से एंड तक देखना तभी आप इस वीडियो के बारे में समझ पाएंगे फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरी चैनल पर नई हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दें ये चैनल आपको जैविक खेती में बहुत मदद पहुचाएगा दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पैदिक करन्तों के अनुसार बाग कैसे लगाया जाए जिससे की फलों की अधिक प्राप्ति हो और बाग भी अधिक स्वस्त रहे आज मैं आपको बताऊँगा दोस्तों सबसे पहली बात तो ये जिस वी चेतर में आप बाग लगाना चाहते हैं उसकी जमीन को अच्छी तरह जोत ले और नरम कर ले इसके लिए आपको उसमें या तो केंचुव खात का उप्यूग करना है या गोवर खात का उप्यूग कर सकते हैं अब इसके बाद आपको एक महत्पूर्ण चीज करना है दोस्तों आपको इसमें तिली के बीच डालना है जितना आप भूमी यूज कर रहे हैं उसके अनुसार जैसे भी आप हसल करते हैं वैसे डालें क्याकि दोस्तों महर सी बारा महर ने अपने गरंतों में एक अच्चे बाग के लिए विदी वदाई ये कि मरद्वी भू सरवरच्छाना भिता दस्यां तिलान ववेत पुस्पितां सडान मरद्वियात करमेत प्रत्वम भूब जिसका अर्थ है कि बाग लगाने में तिल का जितना महत्पूर योगदान है उतना किसी अन्य पुदे का नहीं है अधर फ्रेंट चैसा मैं बताता जा रहा हूँ आप ऐसा ही करें और एक अच्छा बाग पाएंगे आप दोस्तों अब इसके बाद जब तिल के पौधे में फूल आ जाएं तो आप इसको उसी भूमी में मसल दे या फिर आप उसकी जुताई कर दें जिससे ये सब फूल और पौधा मिट्टी में ही रह जाए दोस्तों इन फूल और पौधों को अच्छी तरह मिट्टी में मिल ज जुगदान है फल और फूल लगने में नई तो एक पौधा दूसरे पौधे से प्रभावित होता है जिससे हमारा उत्पादन भी प्रभावित होता है दोस्तों आगे महरसी बारा महर जी कहते हैं कि उत्तमम बिंसरहिता मध्यम सोड संतरम इस्थानात स्थानांतरम कार्यम ब् फल देने वाले दो पौधों के पीच की दूरी कम से कम 20 हाथ होना चाहिए अगर आप इतना नहीं कर सकते तो 16 हाथ अधिक्तम 16 हाथ मध्यम होना चाहिए इससे एक पौधा दूसरे पौधे से प्रभावित नहीं होता और उत्पादन भी सही होता है दोस्तों अब इसके बा है मैं उस तरह से आपको इससे स्रीचित करना और खाद बनाना अगली वीडियो में बता दूँगा तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर नहीं हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस को लाइक करें और सेर करें और अधिक जानकारी के लिए फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट कर सकते हैं